आप देख रहे हैं Self Made Tutorial. जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये है question paper BEd first year. BEd first year के जो क्वेश्चन पेपर अपलोड किए जा रहे हैं, तो इसके पहले मैंने चार पेपर कोर्स वन, टू, थ्री और फोर के क्वेश्चन पेपर को अपलोड कर दिया है और ये है कोर्स फाइव का क्वेश्चन पेपर। ये LNMU यूनिवर्सिटी जो पूरे बिहार के बीएड को ऑर्गेनाइज करती है, बीएड एग्ज़ाम को, तो ये है बीएड फर्स्ट ईयर एग्जामिनेशन 2021 Session 2020 से 22। तो कोर्स फाइव है, कोर्स फाइव में पढ़ना है UNDERSTANDING DISCIPLINE AND SUBJECT। तो इसका मैक्सिमम मार्क्स जो है फोर्टी है और टाइमिंग थ्री आवर। ओके, तो चलिए इस क्वेश्चन पेपर को देखते हैं। लेकिन क्वेश्चन पेपर के पैटर्न के बारे में बता दें, ये चूँकि ये चालीस मार्क्स का है तो इसका मतलब है कि इसमें थ्री यूनिट दिए रहेंगे, तीनों यूनिट में दो दो क्वेश्चन रहेगा, जिनमें से आपको एक एक क्वेश्चन का आंसर करना है। तो यानी कि इस पेपर में आपको तीन क्वेश्चन का आंसर करना है। ये भीमराव अंबेडकर बिहार यूनिवर्सिटी का है या LNMU यूनिवर्सिटी का है या बिहार के जितने भी यूनिवर्सिटी हैं उनका ये क्वेश्चन बीएड फर्स्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर है। इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिया हुआ है कि परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दे। सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। प्रत्येक इकाई से एक प्रश्न करते हुए किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। चलिए देखते हैं यूनिट वन। यूनिट वन में दो क्वेश्चन दिए रहेंगे, आपको एक ही क्वेश्चन का आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर वन, अनुशासन एवं विषय को स्पष्ट करते हुए विषय की प्रकृति एवं क्षेत्र पर प्रकाश डालिए। क्वेश्चन नंबर टू, शैक्षिक अनुशासन क्या है, इसकी आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। इकाई टू, इकाई टू में भी दो क्वेश्चन दिए गए हैं, तीन और चार। तो क्वेश्चन नंबर तीन, विषय के संप्रेषण की प्रमुख विधियों का उल्लेख कीजिए। Explain the method of collecting data in the subject, यानी विषय में आंकड़ों के एकत्र करने की विधियों की व्याख्या कीजिए। तो ये था यूनिट टू। अब हम देखते हैं यूनिट थ्री। यूनिट थ्री में question number five, how do you coordinate between interdisciplinary subject. अंतर अनुशासनिक विषयों के मध्य आप कैसे समन्वय स्थापित करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अंतर अंतरानुशासनिक विषय की गुणवत्ता सुधार के लिए कौन-कौन से मानक प्रयुक्त किए जाते हैं। ओके, तो ये रहा छठा क्वेश्चन। यानी कि इस तरह से इस पेपर में आपने देखा छः क्वेश्चन, जिनमें से आपको तीन क्वेश्चन का आंसर करना है। तो चलिए नेक्स्ट मंथ कोर्स सिक्स में लेकर जल्द आऊँगी। बस इस वीडियो को आप देखिए, लाइक कीजिए, दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।